Hello friends, welcome back to my channel. बड़े बुजुर्गों द्वारा बताए गए ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, कभी भी शाम के समय घर में अंधेरा ना होने दें, कम से कम एक मोमबत्ती ही जला दें। नंबर दो, कोई भी शुभ कार्य करने से पहले भगवान की पूजा जरूर करें। नंबर तीन, कभी भी घर में बर्तन ना बजाएं। नंबर चार, बच्चों को ज़्यादा समय तक मोबाइल का यूज़ ना करने दें, इससे बच्चों की याददाश्त कम कमज़ोर हो जाती है, सर में दर्द रहता है और चिड़चिड़ापन भी होने लगता है। नंबर पाँच, खाना खाने के बाद भारीपन महसूस हो तो आप पानी में नींबू और काला नमक मिलाकर पिएं। नंबर छः, कच्ची मूली का सेवन करने से दिमाग तेज होता है। नंबर सात, अंडे में थोड़ा सा नींबू का रस मिलाकर बालों में लगाने से बाल सिल्की हो जाते हैं। नंबर आठ, रात को अंधेरे में सोने से डिप्रेशन का खतरा कम रहता है। नंबर नौ, किसी रिश्तेदार के यहाँ बिना किसी काम के बार बार मत जाइए, नहीं तो वहाँ आपकी महत्ता कम हो जाएगी। नंबर दस, ऐसे व्यक्ति जिनके माता पिता जीवित हैं तो उन्हें दक्षिण की दिशा की तरफ मुंह करके खाना नहीं खाना चाहिए। नंबर ग्यारह, टूटे आईने से चेहरा ना देखें और ना टूटे बर्तन में खाना खाएं। नंबर बारह, ज़्यादा चीनी वाली चाय पीने से लोग जल्दी मोटापे का शिकार हो जाते हैं और दांतों को भी नुकसान पहुंचता है। नंबर तेरह, अगर मस्सों की समस्या हो तो एलोवेरा जेल से मसाज करें। नंबर चौदह, छोटी इलायची और सौंफ को पीसकर दूध में उबालकर पीने से आंखों की रोशनी तेज होती है। नंबर पंद्रह, आप रोज़ाना एक या दो इलायची खाएं, इससे आपका पेट कम होने लगेगा। नंबर सोलह, स्ट्रॉबेरी का इस्तेमाल करने से दांतों को बहुत फ़ायदा होता है। नंबर सत्रह, अगर आपको केला खाने से कब्ज की दिक्कत होती हो तो आप केले पर हल्का सा काला नमक और काली मिर्च छिड़क कर खाएं, इससे आपको कब्ज की दिक्कत नहीं होगी। नंबर अठारह, दालचीनी का उपयोग करने से आप निरोगी रहेंगे। नंबर उन्नीस, अगर किचन में काम करते समय हाथ जल जाए तो नारियल का तेल लगाने से आराम मिलता है। नंबर बीस, अगर आपको पेशाब रुक रुक कर आता है तो आप रोज़ाना नारियल पानी का सेवन करें, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। नंबर इक्कीस, गाजर का मुरब्बा सुबह से सुबह के वक्त खाना दिल के लिए फ़ायदेमंद होता है। नंबर बाईस, खाना खाने के दौरान कभी भी पानी ना पिए, इससे पाचन क्रिया पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। खाना खाने के हमेशा आधे घंटे बाद ही पानी पिए। नंबर तेईस, दांतों की अच्छी देखभाल के लिए रातों रात को सोने से पहले दांत अच्छी तरह साफ करें और उसके बाद एक गिलास पानी पीकर सोएं। नंबर चौबीस, दिल घबराता हो तो सीने में जलन की समस्या है तो एक गिलास नींबू की शिकंजी बनाकर धीरे धीरे पिए, लाभ मिलेगा। नंबर पच्चीस, सरसों के तेल को हल्का गर्म करके सर में मालिश करने से बाल लंबे, घने और मजबूत होते हैं। नंबर छब्बीस, ज़्यादा ठंडा पानी पीना इंसान को जल्दी बीमार करता है। नंबर सत्ताईस, किसी भी तरह के जुकाम को ठीक करने के लिए खट्टे दही में गुड़ और काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर खाएं, इससे खाने से जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है।
नंबर 28, कभी भी दूध को खाने के साथ नहीं पीना चाहिए, क्योंकि दूध अपने आप में एक संपूर्ण आहार है, यह दोनों एक साथ पच नहीं पाएंगे। नंबर 29, दही के साथ केला खाने से मोटापा जल्दी से घटता है, क्योंकि दही और केले में फाइबर अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो आसानी से पच जाता है। नंबर 30, किचन में जाकर कभी भी रोना नहीं चाहिए, इससे स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। नंबर 31, मूली के दो चम्मच रस में चार दाने काली मिर्च के पीसकर मिला दें, इसमें एक चुटकी नमक मिलाकर सेवन करें, इससे पेट दर्द में राहत मिलेगी। नंबर 32, अंगूर का सेवन करने से आपको गुर्दे की पथरी की समस्या नहीं होगी। नंबर 33, ज़्यादा थूकने से इंसान का दिमाग कमज़ोर होता है। नंबर 34, सुबह खाली पेट दही खाने से आपके शरीर में ताज़ा खून बनता है। नंबर 35, आयुर्वेद का कहना है कि जो व्यक्ति बैठकर और घूट घूट करके पानी पीता है उसे कभी भी पेट के रोग, किडनी, लीवर और हार्ट अटैक की बीमारी नहीं होती। नंबर 36, यदि आपको चक्कर आने की समस्या है तो सेंधा नमक वाला पानी पीना चाहिए। नंबर सैंतीस, खाना खाने के बाद लौंग चूसने से एसिडिटी की समस्या नहीं होती है। नंबर अड़तीस, जो औरतें अक्सर थकावट महसूस करती हैं तो उन्हें गुड़ खाना चाहिए, इससे आपको एनर्जी मिलेगी। नंबर उनचालीस, देसी गाय गाय का दूध अगर आप अपने बच्चे को पिलाएंगे तो उसका दिमाग तेज होगा और वह बीमारियों से बचा रहेगा। नंबर चालीस, हमें मौसमी फल का सेवन ज़रूर करना चाहिए। आप चाहे तो ऐसे ही खा लें या फिर जूस बनाकर पी लें, इसमें आपको विटामिन सी मिलता है। नंबर इकतालीस, तुलसी के बीज को पानी में भिगोकर खाने से मानसिक तनाव कम होता है। यह शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। नंबर बयालीस, चुकंदर और पालक का मिक्स जूस पीने से खून की कमी दूर होती है, साथ ही आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। नंबर तैंतालीस, दूध में थोड़ा सा जैतून का तेल मिला लें और हल्के हाथों से तीन से चार मिनट के लिए चेहरे पर मसाज करें, चेहरा चमक उठेगा। नंबर चौवालीस, रोज़ाना एक छोटा अदरक का टुकड़ा चबाने से आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। नंबर पैंतालीस, जो औरतें मेथी दाने का इस्तेमाल करती है वह कभी बूढ़ी नहीं होती। नंबर छियालीस, जो औरतें बूढ़ी नज़र आने लगे वह अनार के रस में दही शामिल करके पी लिया करें, जवान नज़र आने लगेंगी। नंबर सैंतालीस, जो औरतें सुबह उठकर सबसे पहले नहाती हैं उनका बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। नंबर अड़तालीस, जो औरतें रात को सोने से पहले गर्म दूध का से को शहद के साथ मिलाकर पीती है उनकी त्वचा हमेशा स्वस्थ रहती है और चेहरे पर झुर्रियाँ भी नहीं पड़ती। नंबर उनचास, जो औरतें सुबह खाली पेट खीरे का सेवन करती है वह कम बीमार पड़ती है। नंबर पचास, नाभि में तेल डालने से महिलाओं के चेहरे और बालों की सुंदरता बढ़ती है। नंबर इक्यावन, जो औरतें नरम और फूली हुई रोटी खाती है उसके पेट और कमर की चर्बी नहीं बढ़ती। नंबर बावन, अगर आपके भी घुटनों में दर्द रहता है तो सुबह सुबह खाली पेट दो से तीन अखरोट का सेवन किया करें और कुछ दिनों में आपको काफ़ी आराम मिलेगा।
नंबर तिरपन, अगर आपके चेहरे पर काले तिल हैं तो आप फूलगोभी का थोड़ा सा रस निकाल लीजिए और जहां पर तिल है वहां पर मसाज करें, तिल धीरे धीरे हल्के होते चले जाएंगे। नंबर चौवन, अंगूठे में काला धागा बांध बांधने से पेट के कई समस्याओं से बचा जा सकता है और मान्यता है कि इससे नज़र भी नहीं लगती। नंबर पचपन, जवान रहने के लिए प्रतिदिन एक आंवला ज़रूर खाएं। नंबर छप्पन, धूप में रहने से काली पड़ी त्वचा को सुंदर बनाने के लिए भिंडी के फेस पैक का इस्तेमाल करें। नंबर संतावन, यदि आपको हर रोज़ सर दर्द रहता है तो आप अपनी डाइट में पालक का सेवन ना करें। नंबर अंठावन, रोज़ाना भीगे हुए चने खाने से दिमाग ताकतवर बनता है। नंबर उनसठ, छोटे केले में बड़े केले से ज़्यादा कैल्शियम होता है। नंबर साठ, जिन महिलाओं की नाक लंबी होती है उसमें मुसीबत को शांति से सुलझाने की क्षमता होती है। इन महिलाओं को खर्चा करने का शौक होता है, लेकिन इनके द्वारा किया गया खर्चा कभी भी बेकार नहीं होता। नंबर इकसठ, पथरी, किडनी रोगों और मोटापे से बचने के लिए दिन में तीन से चार लीटर पानी पिएं। वीडियो में बताई गई जानकारी सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही यह नियम अपनाएं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें और साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दें। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहें। धन्यवाद।